स्वागत है आपका देश दुनिया के सबसे बड़ी खबरों में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके देश दुनिया की सबसे बड़ी खबरों के बारे में, जिसे जानने के लिए आप इच्छुक भी हैं। जी हाँ दोस्तों, और जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं पहले सबसे पहले corona updtes को लेकर, उसके बाद हम बताएंगे कुछ हाईलाइट्स। जी हाँ दोस्तों, तो जब तक अभी का जो है वीडियो बन रहा है तब तक अब जो है अपडेट मैं बता दूँ दोस्तों, तेईस हज़ार पाँच सौ दो। जी हाँ दोस्तों, तेईस हज़ार पाँच सौ दो जो है टोटल बीमार अभी तक जो है कोरोना से संक्रमित लोग हैं भारत देश में, और पाँच हज़ार एक सौ बारह लोग जो है ठीक हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छी खबर ये है कि पाँच हज़ार, जी हाँ दोस्तों, पाँच हज़ार लोग जो है ठीक भी हो चुके हैं कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बावजूद। अगली खबर चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, लोगों की मृत्यु की अगर संख्या बताएं तो सात सौ बाईस लोग अभी तक जो है इस कोरोना मामले की वजह से जो है मारे गए हैं। जी हाँ दोस्तों, तो अब चलते हैं अगली खबर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है पंचायती राज्यों से के साथ किया वार्तालाप। जी हाँ दोस्तों, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जानते हैं क्या निकला उसके निष्कर्ष। अगली खबर की तरफ चलते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार जो है जल्दी जारी करने वाली है बसों की लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, बसें जो है वहाँ पे चलने वाली हैं। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर से अगली खबर आ रही है कि वहाँ पे जो है चरणबद्ध तरीके से लॉकडाउन खुलने जा रहा है और किन कौन से राज्य हैं जो कोटा में फंसे जो है अपने छात्रों को वापस लाने के लिए बसें चला रहे हैं। तो जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से, तो आप इस खबरों को जो है विस्तार से देखने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपके एक भी खबर मिस ना हो। उससे पहले दोस्तों हम जान लेते हैं कुछ अपडेट्स। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली चीज़ बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है तमाम देश के जी हाँ दोस्तों पंचायती राज्य के सदस्यों के साथ जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर बात की और उन्होंने बताया कि किस प्रकार जो है देश जी हाँ दोस्तों काफ़ी जो है नीचे जा रहा है। इनका जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, यानी जो पैसे के मामले में आपको बताऊं लोकल भाषा में कि जो पैसे के मामले में जो भारत सरकार बहुत नीचे जा रही है, क्योंकि लॉकडाउन के चलते सरकार को एक दिन का चालीस हज़ार करोड़, जी हाँ दोस्तों, एक दिन का चालीस हज़ार करोड़ का जो है नुकसान होता है। और आप समझ सकते हैं भारत जैसे विकासशील देश में ये लॉकडाउन कितना ज़्यादा जो है नुकसानदेह है। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि सभी तमाम जो है पंचायती राज्यों से कि वो जो है ग्रामीण स्तर पर भी जी हाँ दोस्तों सरकार द्वारा जो है जो निर्धारित जो नए पैमाने हैं उनके आधार पर जो है बैंकों से लोन ले सकता है, यानी कि अपनी ज़रूरतमंद चीज़ों के लिए अगर आप कृषि के कार्य के लिए भी लोन लेना चाहते हैं तो आप इजीली जी हाँ दोस्तों बैंकों से जाके लोन ले सकते हैं, क्योंकि केंद्र सरकार ने जो है काफ़ी जो है छूट दे दी है ताकि आप आपको आसानी के साथ जी हाँ दोस्तों लोन मिल सकता है आपके किसी भी कार्य के लिए या कृषि काम के लिए। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। कोटा में फंसे छात्रों को निकालने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार प्लान बना चुकी है और नौ बसों के द्वारा जी हाँ दोस्तों नौ बसें जो हैं वो चलाने वाली हैं, जिनके द्वारा कोटा में फंसे तमाम छात्र जो पढ़ने के लिए आए हैं उन लोगों को जो है निकाला जा सके। ये खबर सबसे पहले जो है आदित्यनाथ योगी ने, जी हाँ दोस्तों आदित्यनाथ योगी ने जो है तीन सौ बसें चलाकर उत्तर प्रदेश के जितने भी विद्यार्थी कोटा में फंसे थे उन सभी को लोगों ने निकाला। उसके बाद से तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री में जैसे होड़ लग गई है और तमाम लोग जो है कोटा में फंसे अपने अपने छात्रों को जो है निकालना चाहते हैं।
देखा जाए तो दोस्तों इस समय जो है छात्रों से ज़्यादा जो दुर्गति हालत है वो है गरीब मजदूरों की, यानी कि जो कोरोना वायरस से जो है पीड़ित नहीं है लेकिन उसके बावजूद उसकी पीड़ा सह रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ तमाम दिनदिहाड़ी मजदूरों के लिए जिनका रोज़ के काम से जो है घर का खर्चा चलता है। सरकार जो है ऐसे लोगों को निकालने के लिए कोई भी प्लान नहीं बना रही है, जबकि छात्रों को निकालने के लिए उन्होंने पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने 300 बसें, फिर राजस्थान सरकार ने और अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो है जो है बसें चलाई। क्या आप सरकारें जो है क्या तमाम मजदूरों को निकालने के लिए जो फंसे हुए हैं, जो अन्य राज्यों में फंसे हुए हैं, जिन्हें जो है खाने पीने की जो है सुविधा नहीं मिल पा रही, क्या उन्हें निकालने के लिए बसों का इंतजाम नहीं करना चाहिए? तो कमेंट बॉक्स में हमें अपनी जो है राय ज़रूर बताइएगा कि ये सरकार द्वारा गलत कदम है या सही कदम है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर जो आ रही है वो ये है कि बिना आधार कार्ड के भी, जी हाँ दोस्तों, बिना आधार कार्ड के भी जो है आप बैंकों से पैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि सरकार ने जो है कुछ जो है छूट दे दी है ताकि लॉकडाउन के अंतर्गत किसी को भी जो है किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं है। यानी कि अगर आपका फिंगरप्रिंट, जी हाँ दोस्तों है, आप जाइए किसी भी जो है जनसेवा जो है सुविधा केंद्र पर, वहाँ पे जाके अपने फिंगरप्रिंट यानी अंगूठा लगा के जो है आप आसानी के साथ पैसे निकाल सकते हैं। अगर आप अपना आधार कार्ड भूल गए हैं या फिर आपका आधार कार्ड खो गया है तो भी आपके खाते में जो है आप पैसे निकाल सकते हैं। अगली खबर की तरफ बढ़ते हुए बताते हैं दोस्तों कि जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी के खाते में किसानों के दो दो हज़ार रुपये की जो है किस्त जमा की थी, उसके बारे में जी हाँ दोस्तों एक नई अपडेट ये आ रही है कि आपको बहुत ही जल्द जो ये अमाउंट है, यानी जो दो हज़ार रुपये आपको तीन महीने मिलने वाले थे, यानी टोटल अमाउंट छः हज़ार रुपये आपको मिलने वाले थे, ये अमाउंट बढ़ के आपका लगभग दस हज़ार तक हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के बीच जो है जल्दी एक मुलाकात होने वाली है और इस मुलाकात में इस नया बजट पेश होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, पिछला जो बजट आया था वो एक दशमलव सात लाख करोड़ का था, जो 19, जी हाँ दोस्तों, 21 दिन के लॉकडाउन के लिए था, लेकिन उसके बाद से जो है 19 दिन का लॉकडाउन और बढ़ गया, यानी कि 3 मई तक बढ़ा दिया गया, लेकिन अभी तक जो है दूसरा बजट नहीं पेश हुआ है। फिलहाल जो चर्चाएं हैं कि अभी जो है जल्द ही आपको जो है एक नया घोषणा जो है होने वाली है, क्योंकि 27 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वार्तालाप करने वाले हैं। हो सकता है इस वार्तालाप में लॉकडाउन को आगे बढ़ाने की बात की जा सकती है या फिर लॉकडाउन को खत्म किया जा सकता है, वो तो आपको सत्ताईस अप्रैल को ही पता चलेगा। लेकिन दोस्तों 27 अप्रैल तक आपको ये जरूर मिल जाएगा कि आपको जो है केंद्र सरकार के द्वारा एक नया पैकेज, जी हाँ दोस्तों, इस राहत पैकेज में आपको मिल सकती है लाइट के बिजली की जो बिजली के बिल है उनमें छूट, क्योंकि तमाम राज्यों के जो है गरीब लोगों ने जो है इसकी दरख्वास्त की है कि तमाम जो है लाइट के बिल के लिए जो है माफ़ी जो है दिया जाए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि केंद्र सरकार में दिल्ली जो है, दिल्ली के मुख्यमंत्री ने जो है अपने राज्य के तमाम लोगों की जो है बिजली के बिल को जो है मुफ्त कर दिया। उन्होंने कहा कि किसी से भी जो है किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लिया जाएगा, आप सभी के लिए जो है लॉकडाउन के अंतर्गत कोई भी बिजली का बिल नहीं भरना होगा। इसी प्रकार तमाम राज्यों के अन्य लोगों के भी जो ये मांग है कि उनके भी राज्यों की जो है बिजली के बिल जो है माफ़ किए जाएँ, क्योंकि लॉकडाउन के चलते उनका जो है घर दुआर या फिर आपका जो है काम काज नहीं चल रहा है, जिसकी वजह से वो बिजली का बिल भी भरने में असमर्थ हैं। अगली खबर की बढ़त है, जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर जो है चरणबद्ध तरीके से खोलने वाला है लॉकडाउन। जी हाँ दोस्तों, चरणबद्ध तरीके से यानी तीन मई के बाद आपको जो है जम्मू कश्मीर में जो है लॉकडाउन खुलने वाला है, क्योंकि लॉकडाउन जो है वहाँ पे जो है स्थिर हो चुका है। वहाँ पे कोरोना वायरस को जो है वहाँ पे विजय पा लिया गया है। अब जो है वहाँ पे पर डे यानी कि प्रतिदिन जो है वहाँ पे कोरोना वायरस के संक्रमित लोगों की संख्या कम होती जा रही है, यानी कि वहाँ पे पूरी तरह से जो है काबू पा लिया गया है। सिर्फ जम्मू कश्मीर ही नहीं, कुछ ऐसे राज्य हैं देश के और कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं। अगर मैं आपको डिस्ट्रिक्ट की संख्या बताऊं तो अठहत्तर ऐसे जिले हैं जहां पर कोरोना वायरस जो है पूरी तरह से जो है खत्म हो चुका है। तो इन तमाम जगहों पे जो है आपको तीन मई के बाद से लॉकडाउन जो है खुलता हुआ दिखाई देगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर जो ये है मजदूरों के लिए। जी हाँ दोस्तों, खुशियों की खबर ये है कि निर्माण कार्य यानी कि कंस्ट्रक्शन काम, जो बिल्डिंगें वगैरह बनाते हैं, घर वगैरह बनाते हैं, मिस्त्री जिसे हम कहते हैं आम भाषा में, इन सभी के लिए जो एक अच्छी खबर ये है कि आप सभी के लिए जी हाँ दोस्तों रोजगार जो है शुरू होने वाला है, क्योंकि सरकार ने जो है कुछ शर्तों के साथ जो है छूट दे दिया है कि निर्माण कंपनियां जो भी कंस्ट्रक्शन लाइन में है वहां पे फंसे और जो भी उनसे संबंधित मजदूर हैं वो अपने काम पर लौट सकते हैं, लेकिन कुछ शर्तों का पालन करना होगा, यानी कि आपको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी होगी और काफ़ी सुविधाओं के साथ जैसे कि मास्क, सैनिटाइज़र, हाथों में ग्लव्स वगैरह सब पहन के ही जो है आप काम कर सकते हैं। और जितने भी लोग काम करेंगे वो जो है उसी से है नियर बाई यानी कि आसपास जो है रहेंगे क्वारंटाइन के हिसाब से। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि काफ़ी लोगों का जो रोज़गार है वो कंस्ट्रक्शन यानी कि इस इमारत के बिल्डिंगों में जो है था, और उन सभी के लिए जो है एक अच्छी खबर है कि अब लॉकडाउन से पहले ही जो है उनको ये सुविधाएं दे दी जा रही हैं। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, गोवा एक ऐसा राज्य बना जहाँ पे कोरोना का एक भी मरीज नहीं पाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, कोरोना के बाद अगर बात करें सबसे पहला राज्य तो जो है गोवा ऐसा पहला राज्य है जहाँ पे कोरोना का एक भी संक्रमित व्यक्ति नहीं है, और उसके बाद जो दूसरा राज्य है वो है मणिपुर। ये दोनों ऐसे राज्य भारत की जहाँ पे जो है कोरोना संक्रमित एक भी संख्या नहीं है, और तीन मई के बाद यहाँ पे हंड्रेड परसेंट जो है आपको लॉकडाउन खुल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अभी लॉकडाउन पे संदेश सिर्फ दो ही तीन राज्य ऐसे हैं जहाँ पे बना हुआ है। जैसे मैं बता दूं, सबसे ज़्यादा जो लॉकडाउन का जो खतरा मंडरा रहा है तीन मई के बाद भी वो है महाराष्ट्र, क्योंकि महाराष्ट्र में जो संख्या वो साढ़े चार हज़ार के पार हो रही है और धीरे धीरे संख्या पाँच हज़ार के करीब पहुंचने जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है लॉकडाउन को जो है खोलना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर देखें तो मुंबई है, जहाँ पे एक करोड़ से ज़्यादा की जो है जनसंख्या रहती है। बहुत ही कम क्षेत्रफल में यहाँ पे इतनी ज़्यादा संख्या बसी हुई है, और यहाँ पे जो है झुग्गी झोपड़ियाँ भी बहुत ज़्यादा हैं। दुनिया की जो है तमाम जो है सबसे बड़ी झोपड़ियों में गिने जाने वाले धारावी, जी हाँ दोस्तों, धारावी जो झोपड़पट्टी है वो बांद्रा शहर में पड़ती है, और यहाँ पर जो है कोरोना के तीन से चार मामले जो है देखने को मिले, जिसकी वजह से जो है कम्युनिटी स्प्रेड यानी कि समाज में फैलने का खतरा सबसे ज़्यादा है। तो फिलहाल जब तक महाराष्ट्र के मुंबई शहर में जो है काबू नहीं पा लिया जाता तब तक जो है लॉकडाउन को पूरी तरह से नहीं खोला जा सकता। ये मैं सिर्फ एक पर्टिकुलर यानी कि सिर्फ महाराष्ट्र राज्य की बात बता रहा हूँ, बाकी सभी इन तमाम राज्यों में जो है कुछ जगहों जो है छूट दे दे के जो है लॉकडाउन को खोला जाएगा। तो अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, रेलवे की तरफ से एक अच्छी खबर ये आ रही है कि रेलवे जो है पूरी तरह से तैयार है कि वो जो है यात्रियों को, जी हाँ दोस्तों, जब से कोरोना वायरस की वजह से मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी ने तीन सौ बसें चलाकर अपने राज्य के तमाम छात्रों को जो है उत्तर प्रदेश बुला लिया कोटा से, तब से जो है ये जो है काफ़ी जो है जोर शोर से चल रहा है कि गरीब मजदूरों को भी जो है या, या तो ट्रेन यात्रा शुरू कर दी जाए या तो बसों के माध्यम से उन्हें उनके घर पहुंचा दिया जाए, क्योंकि तमाम लोग जो है इसके ऊपर बात विवाद बढ़ा रहे हैं। फिलहाल तो अगर मैं बताऊं तो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे यानी महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर ने जो है इन्होंने कहा है कि साफ साफ कि अगर आप आखिरी अप्रैल तक, जी हाँ दोस्तों, यानी आखिरी सप्ताह के अप्रैल में अगर स्पेशल ट्रेन के माध्यम से छः लाख प्रवासी मजदूर जो है महाराष्ट्र में रहते हैं अलग अलग हिस्सों में, अगर इनको जो है इनके घरों पहुंचा दिया जाए तो ये हंसते खेलते हुए जो है अपने घरों पहुंच जाएंगे और जो है कोरोना को जो है संक्रमित भी किया जा सकता है, कंट्रोल भी किया जा सकता है, क्योंकि ये तमाम लोग जो है काफ़ी जो है परेशान है और काफ़ी जो है गुस्से में भी है। क्योंकि अगर देखा जाए तो आपने पिछले दो हफ्ते पहले जो है बांद्रा के जगह जहाँ डेढ़ हज़ार मजदूर सिर्फ इसी आंदोलन करने के लिए आ गए थे कि उन्हें जो है उनके घर पहुँचा दिया जाए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको उद्धव ठाकरे की ये बात, क्योंकि उद्धव ठाकरे सर ने बहुत ही अच्छा काम किया है, बहुत ही अच्छी बात भी उन्होंने केंद्र सरकार के सामने रखी है कि मजदूरों के लिए भी जो है सरकार को सोचने चाहिए और रेलवे को जो है परमिशन देना चाहिए कि तमाम मजदूर भाई बहनों को जो है उनके घर पहुंचाने। तो अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा जगत से बहुत ही बड़ी न्यूज़ ये आ रही है कि शिक्षा जगत में जो है आपको अब सिर्फ और सिर्फ जो है शुल्क जो देना है वो सिर्फ आपको जो है शिक्षा से जुड़ी शुल्क देना है, यानी बाकी के टर्म फीस, आपके जो स्पोर्ट्स फीस है या पीटी फीस है या फिर आपके जो है ट्रांसपोर्ट फीस है, ये सारी तमाम जो है चीज़ों को नहीं भरना है, यानी कि सिर्फ आपको पर्टिकुलर जो शिक्षा से रिलेटेड जो फीस है सिर्फ उतना ही भरना है। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है सभी के लिए, उन सभी तमाम पेरेंट्स के लिए, उन माँ बाप के लिए जो है अपने बच्चों को जो दो से तीन बच्चे जो है अपने स्कूल में पढ़ाते हैं और उनके लिए जो है फीस देने में जो है दिक्कत आ रही है। सरकार ने बहुत ही अच्छा जो है छूट दिया है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, तमाम मजदूर भाई बहनों के लिए ये लास्ट टॉपिक है कि अगर अभी तक आपके खाते में पैसे नहीं मिले हैं, जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ पहली किस्त दो हज़ार रुपये की और महिलाओं के लिए और बहनों के लिए जिनके खाते में पाँच सौ रुपये नहीं जमा हुए, वीडियो के नीचे प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिए ताकि हम जो है आपकी जानकारी पहुँचा सकें आगे तक कि आपके खाते में जो है पैसे नहीं पहुँचे और क्यों नहीं पहुँचे, उसकी जो है आपको जवाब मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आप प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए। एटलीस्ट काफ़ी लोगों के पास अगर ये वीडियो पहुँचता है तो उनके पास जो है जानकारी कलेक्ट होगी कि किन किन लोगों को जो है पैसे मिले और किन किन लोगों को पैसे नहीं मिले। तो thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग this video. उम्मीद करता है जानकारी और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।